केज्रिवाल जी के नितित में अब दिल्ली होगी साफ अभ्यान दिल्ली में और अब कुछ दिन पेले हमने एक अनौंस्मेंट की थि, यente गोशना की थी कि अब दिल्ली होगी साफ को आगे बढाते हुए से अभियान को एक जन जागरन अभियान के शुरुवात की जाएगी और पूरी दिल्ली में एक मेरतन सफाई अभियान के रूप में इसकी शुरुवात होगी और इसकी शुरुवात हम कल 10 जनवरी से करने लगे हैं और कल 10 जनवरी से लेके मार्च के पहले हफते सक डेली अभ्यान चलेगा और पूरी दिली में हर विधान सबा में एक एक वाड में तमाम जितने पार्शद हैं जितने विधायक हैं मैं स्वयम डिप्टी मेर नेता सदन जी हम सब ग्राउंड जीरो पर जाकर जितने भी जीवी पॉइंट्स हैं उनका निरिक्षन करेंगे क्योंकि अधिकारियों से मीटिंग करने के बाद बैठक में पता लगा कि काफी हद तक सतर से असी प्रतीशत जीवी पॉइंट्स खतम हो चुके हैं अब इस सतर और असी जो परसंट है इसको हमने सो परसंट तक हमें खतम करने का जो बीड़ा उठाया है वो मार्च के पहले अफ़ते तक एकदम से पूरी दिली में कूड़े का सफाया हो जाएगा और हम एके गली एके कूचे में जाकर इस सफाया भ्यान को चलाएंगे जनता का साथ चाहिए कारेकरताओं का साथ चाहिए पार्षदों का विधायकों का सब का और अब कल से लेके अगले पांच दिनों का जो स्केडूल है मैं आपको बताना चाहूंगी अब 10 जन्वरी को हम लोग यानि कि कल चानी चोक विधान सबा में हम निरिक्षन करने जाएंगे जो सिटी एसपी जोन में चानी चोक विधान सबा फिर 11 जन्वरी को शादरा साउत में हम दो विधान सबा कवर करेंगे त्रिलोकपुरी और कोंडली 12 जनवरी को हम लोग मादीपूर और राजोरी गार्डन कवर करेंगे जो वेस्स जोन में है उसके बाद 16 जनवरी को साउच जोन के छतरपूर और महरोली विधानसबा में हम लोग निरिकशन के लिए जाएंगे 17 जन्वरी को हम लोग मटिया में हैं लोग बल्ली मरान को कवर करेंगे जो सिटी एस्पी जोन में है हाला कि जो पूरा स्केडूल है हमने मार्श के पहले हफते तक बना लिया है पर अभी ये सिर्फ 5 दिनों का स्केडूल है जो हम आपसे शेर कर रहे हैं और जो वादा माननी मुख्यमंत्री अर्विन केजिवाल जी ने दिल्ली को साफ सुत्रा बनाने का जो सफाई विवस्ता को दुरुस करने का जो वादा किया है वो आने वाले डेड़ महीने में आप सब को देखने को मिलेगा एक साफ सुत्री और बहतरी इन दिली, बहुत बहुत धन्यवार, कोई सवाल है किसी का, जी? So, the GVP points were supposed to be clarified that you were, are there any specific reason has been delayed, no, it has not been delayed at all, already 80 to 85% of the GVP points has already been eliminated, but there are certain few points which cannot be fully eliminated, because such areas have no specific delay or authorized dumping points.